नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel success GuruMantra में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आ, पिछले वीडियो से हमने रीतिकाल शुरू किया है, जिसमें रा, ramchandra shukla जी ये बता रहे थे, पिछले वीडियो में हमने बात की थी, ramchandra shukla जी ये कह रहे थे कि आ, जो रीतिकाल के कवि थे वो पूरी, उन्होंने आचार्यत्व और कवित्व दोनों को एक साथ ग्रहण करने के चक्कर में किसी पद से भी वो न्याय नहीं कर पाए थे। यही चर्चा चल रही थी और इसी क्रम को हमें आगे बढ़ाना है। और उसके पहले तो मैं अपने सारे व्यूवर्स को, सब्सक्राइबर्स को thank you बोलना चाहती हूँ, धन्यवाद देना चाहती हूँ, और कमेंट करने वालों को ख़ास तौर से thank you बोलना चाहती हूँ, क्योंकि आप ही लोग हमारा हौसला बढ़ाते हैं। और एक बात मैं और कहना चाहती हूँ कि यदि आप हमारा साथ दे रहे हैं तो आपको इसका लाभ ज़रूर होगा। जब आप प्रश्न कोई भी परीक्षा देंगे तो एक बार को आपको याद ज़रूर आएगी, ठीक है, कि आपने ये वीडियो देखा और आपको फ़ायदा हुआ। और अगर आप पूरी तरह से इसको तैयार करना चाहते हैं तो ज़रूर से मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे इसके प्रश्नों का भी साथ-साथ अभ्यास होता रहेगा। चलिए अब शुरू करते हैं आगे। कल केशव दास जी के बारे में हमने पढ़ा था कि उन्होंने क्या, क्या किस तरह से अपने आ, मतलब किस तरह से रचनाएं की थी, क्या-क्या उसमें उन्होंने कमियां की थी। आज चलिए दूसरा पॉइंट देखते हैं, भूषण क्या। प्रायः सभी हिंदी कवियों ने भ्रम, संदेह और स्मरण अलंकारों के लक्षणों में सादृश्य की बात छोड़ दी है ना। इससे बहुत जगह उदाहरण अलंकार के ना होकर भाव के हो गए, ठीक है, क्योंकि जो मेन उसका मेन लक्षण था वही छोड़ दिया, तो जो उदाहरण उन्होंने दिए वो ये लगा कि जैसे वो अलंकार के उदाहरण नहीं है, वो भाव के उदाहरण है। भूषण का उदाहरण सबसे गड़बड़ है। ये बात आपको ध्यान रख लेनी चाहिए कि भूषण ने अलंकारों के जहाँ उदाहरण दिए हैं उन्होंने लिखा अच्छा है, परंतु उदाहरण अगर उनको उदाहरण के तौर पे देखा जाए तो वो सबसे ज़्यादा गड़बड़ है। शब्द शक्ति का विषय दास जी ने थोड़ा सा लिया है, ये पिछले वीडियो में भी हमने बात की थी, पर उस, उससे उसका कुछ भी बोध नहीं हो सकता। उपादान लक्षण का लक्षण भी विलक्षण है और उदाहरण भी असंगत। उदाहरण से साफ झलकता है कि इस लक्षण का स्वरूप ही समझने में भ्रम हुआ है, जबकि काव्यांगों का स्वतंत्र विवेचन ही नहीं हुआ, तब तरह-तरह के वाद कैसे प्रतिष्ठित होते।
राइट, कल हम लोग ये बात कर रहे थे कि रीतिकाल में कोई भी नए वाद प्रतिष्ठित नहीं हुए, कोई भी नए नियम या सिद्धांत प्रतिपादित नहीं किए जा सके। यहाँ पे शुक्ल जी उसका कारण बता रहे हैं कि जब काव्यांगों का स्वतंत्र विवेचन ही नहीं हुआ, है ना, सोचा ही नहीं गया, सिर्फ कॉपी पेस्ट किया गया, सिर्फ संस्कृत ग्रंथों से उठा के काव्यांगों का विवेचन ज्यों का त्यों रख दिया गया, उसमें भी वो कई बार खुद ही नहीं समझते थे और उन्होंने लिख दिया। तो ऐसे में किसी नए वाद की प्रतिष्ठा नहीं हो सकती थी। संस्कृत साहित्य में जैसे अलंकारवाद, रीतिवाद, रसवाद, ध्वनिवाद, वक्रोक्तिवाद इत्यादि अनेक वाद पाए जाते हैं, वैसे वादों के लिए हिंदी रीति क्षेत्र में रास्ता ही नहीं निकला। केशव को ही अलंकार आवश्यक मानने के, के कारण अलंकारवादी कह देते हैं। समझिएगा बात को, क्योंकि वो अलंकार को आवश्यक मानते हैं इसलिए उन्हें अलंकारवादी कह देते हैं। केशव के उपरांत रीतिकाल में होने वाले कवियों ने किसी वाद का निर्देश नहीं किया। वे रस को काव्य की आत्मा या प्रधान वस्तु मानकर चलते चले। अलंकारवाद के बाद रसवाद और रसवाद को ही वो मानते रहे। महाराजा जसवंत सिंह ने अपने भाषा भूषण में की रचना चंद्रालोक के आधार पर की, पर उसने अलंकार की अनिवार्यता वाले सिद्धांत का समावेश नहीं किया। ठीक है, अभी ये शुरुआत है, सामान्य परिचय है, निश्चित ही आपको थोड़ा सा परेशान कर रहा होगा, लेकिन इम्पॉर्टेंट है इसलिए सुनिएगा पूरा। इन रीति कर, ग्रंथों के कर्ता भावुक, सहृदय और निपुण थे। उनका उद्देश्य कविता करना न था, न कि काव्यांगों का शास्त्रीय पद्धति पर निरूपण करना। जो भी ये रीति ग्रंथ रीतिकाल में लिखे गए, वो उनके जो लेखक थे, जो कवि थे, वो बहुत ही भावुक थे, इमोशनल, सहृदय थे, ठीक है, और निपुण थे। लेकिन उनका जो उद्देश्य था वो मेन, वो कविता करना चाहते थे, काव्यांगों का शास्त्रीय पद्धति पर निरूपण करना नहीं चाहते थे। अतः उनके द्वारा बड़ा भारी कार्य यह हुआ कि रसों और विशेषता श्रृंगार रस और अलंकारों के बहुत ही सरस और हृदयग्राही उदाहरण अत्यंत प्रचुर परिमाण में प्रस्तुत हुए। ठीक, वो काव्यांगों का शास्त्रीय पद्धति पर निरूपण नहीं करना चाहते थे, इसलिए, और क्योंकि वो सहृदय थे, भावुक थे, निपुण थे, इसलिए उनके द्वारा एक ये काम बड़ा हुआ कि उन्होंने अलंकारों और जो रस थे उनके बड़े ही सुंदर उदाहरण प्रस्तुत किए।
ऐसे सरस और मनोहर उदाहरण संस्कृत के सारे लक्षणों से चुनकर इकट्ठा करें तो भी उनकी संख्या इतनी अधिक नहीं होगी। अब यहाँ पर आपको संस्कृत साहित्य और हिंदी साहित्य का थोड़ा सा अंतर समझ आया होगा। संस्कृत साहित्य में इतने सरस लक्षण नहीं मिल पाए, उदाहरण नहीं मिल पाएंगे। उन्होंने लक्षण सही लिखे, क्यों? उनमें आचार्यत्व ज़्यादा था। और हिंदी साहित्य में कवित्व की कमी नहीं थी, वो सहृदय थे, भावुक थे, तो उन्होंने बड़े ही सरस, मन भावन और मतलब ना हृदय को बिल्कुल बहुत ज़्यादा प्रभावित करने वाले उदाहरण इन्होंने ज़्यादा अच्छे लिखे। अलंकारों की अपेक्षा नायिका भेद की ओर कुछ अधिक झुकाव रहा। उनको नायिका भेद में हिंदी के जो कवि थे उनका ज़्यादा ध्यान रहा। इससे श्रृंगार रस के अंतर्गत बहुत सुंदर मुक्तक रचना हिंदी में हुई। इस रचना का इतना अधिक विस्तार हिंदी साहित्य में हुआ कि इसके एक अंग को लेकर स्वतंत्र ग्रंथ रचे गए। मतलब नायिका के एक एक को अंग को लेकर अलग अलग ग्रंथ ही लिख दिए गए, जिसमें जिनमें और दूसरे रस पीछे के संक्षेप में चलते कर दिए गए, है ना। नायिका श्रृंगार का आलंग आ, आलंबन है। इस आलंबन के अंगों का वर्णन एक स्वतंत्र विषय हो गया और ना जाने कितने ग्रंथ केवल नख सिख वर्णन में लिखे गए। नखशिख वर्णन आप समझते होंगे, नायिका के ना पैर के नाखून से लेके शिखा तक का वर्णन नखशिख वर्णन कहलाता है। इसी प्रकार उद्दीपन के रूप में षड् ऋतु वर्णन पर भी कई अलग अलग पुस्तकें लिखी गईं। विप्रलंबी विप्रलंब संबंधी बारहमासा भी कुछ कवियों ने लिखे। आप इसको बड़ा थोड़ा ध्यान से पढ़िए, थोड़ा रुचिकर उसमें अगर ध्यान दीजिए तो आपको जो साहित्य का प्रवाह है वो समझ आएगा और अच्छा लगेगा। रीति ग्रंथों की इस परंपरा द्वारा साहित्य का विस्तृत विकास में कुछ बा, कुछ बाधा भी पड़ी। मतलब ये जो नक्सिक वर्णन की प्रवृत्ति रही, इससे साहित्यिक विकास में कुछ बाधा भी पड़ी। प्रकृति की अनेक रूपता, जीवन की भिन्न भिन्न चित्तियों की बातों तथा जगत के नाना रहस्यों की ओर कवियों की दृष्टि नहीं जाने पाई। वो सिर्फ नायिका को ही ऊपर से नीचे तक देखते रहे और लिखते रहे, ना प्रकृति की तरफ उनका ध्यान गया, ना उन्होंने बहुत ज़्यादा कुछ लिखा। वह एक प्रकार से बद्ध और परिमित हो गई। वो बंधी हुई, मतलब लिखा भी तो वो उतनी अच्छी नहीं बन पड़ी। उनका क्षेत्र जो है वो संकुचित हो गया। वागधारा बंधी हुई नालियों में ही प्रभावित प्रभावित प्रवाहित होने लगी।
जिससे अनुभव के बहुत से गोचर और अगोचर विषय रसासिक्त होकर सामने आने से रह गए। दूसरी बात यह हुई कि कवियों की व्यक्तिगत विशेषता की अभिव्यक्ति का अवसर बहुत ही कम रह गया। मतलब उन कवियों में अपनी क्या विशेषता थी, उनकी व्यक्तिगत विशेषता कहीं देखने को नहीं मिली, सब एक ही धारा में बहते गए और सबने लगभग एक ही सा लिखा। कुछ कवियों के बीच भाषा शैली, पद विन्यास, अलंकार विधान आदि बाहरी बातों को, बातों का भेद हम थोड़ा बहुत दिखा सके तो दिखा सके, पर अभ्यंतर प्रवृत्ति की अन्वीक्षण में समर्थ उच्च कोटि की आलोचना की सामग्री बहुत कम पा सकते हैं। कुछ यहाँ पे शब्द आपको भारी लग रहे होंगे, समझने में थोड़ा सा हो सकता है समस्या हो रही हो, और वो भी सिर्फ इसलिए क्योंकि आपका मन नहीं लग रहा होगा। ध्यान से सुनिएगा फिर भी। रीतिकाल में एक बड़े भारी अभाव की पूर्ति होने जा रही थी, पर वह नहीं हुई। यदि रीतिकालीन कवियों ने अपने को थोड़ा सा विस्तृत किया होता, अपनी जो दृष्टि है उसको थोड़ा सा दूरदर्शी बनाया होता, नक्सिक वर्णन से अगर ऊपर उठकर उन्होंने प्रकृति की ओर निहारा होता और कुछ मौलिक करने की कोशिश की होती, तो एक बहुत बड़ा हिंदी साहित्य में अभाव था वो पूरा होता, पर नहीं हो पाया। भाषा भाषा जिस समय सैकड़ों कवियों द्वारा परिमार्जित होकर प्रौढ़ता को पहुंची, उस समय व्याकरण द्वारा उसकी व्यवस्था की होनी चाहिए थी, है ना, जिससे उस च्युत संस्कृत दोष का निराकरण होता। तो ब्रज भाषा काव्य में थोड़ा बहुत सर्वत्र पाया, जो ब्रज भाषा में थोड़ा बहुत सर्वत्र पाया जाता है। उस समय तक चलती हुई जो भाषा थी धीरे धीरे अपनी प्रौढ़ स्थिति को पहुंच गई थी, लेकिन उसकी व्याकरण अभी उतनी सुव्यवस्थित नहीं हो पाई थी। इस वजह से क्या होता था, जो ब्रज भाषा थी उसमें कहीं कहीं च्युत संस्कृत दोष पाया जाता था, और यदि व्याकरण व्यवस्थित की, की गई होती तो जो ये दोष पाया जाता है ये ना पाया जाता, और नहीं तो वाक्य दोषों का पूर्ण रूप से निरूपण होता, जिससे भाषा में कुछ और सफाई आती। बहुत थोड़े कवि ऐसे मिलते हैं जिनकी वाक्य रचना सुव्यवस्थित पाई जाती है। भूषण अच्छे कवि थे, जिस रस को उन्होंने लिया उसका पूरा आवेश उनमें था, पर भाषा उनकी अनेक स्थलों पर सदोष है। मतलब उनमें वीर रस पे लिखी उन्होंने कविताएं, उस रस का पूरी योग्यता, उस रस को लिखने की उनमें पूरी योग्यता थी, उनमें पूरा आवेश था, लेकिन जो उनकी भाषा थी वो कई जगह पर दोष से युक्त है। यदि शब्दों के रूप में स्थिर हो जाते और शुद्ध रूपों के प्रयोग पर जोर दिया जाता तो शब्दों को तोड़ मरोड़ कर विकृत करने का साहस कवियों में ना होता। मतलब उस समय भी अगर ये जोर दिया गया होता कि जो शब्द हैं उनके शुद्ध रूपों का ही प्रयोग किया जाए, तो जो कवियों ने अपने हिसाब से तोड़ मरोड़ के शब्दों का प्रयोग किया, इसका साहस वो ना कर पाते। पर इस प्रकार की कोई व्यवस्था हुई नहीं जिससे भाषा में कुछ गड़बड़ी बनी रही। रीतिकाल की भाषा में गड़बड़ी बनी रही है, ये ध्यान दीजिएगा, ठीक है। भाषा की गड़बड़ी का एक कारण ब्रज और अवधि, इन दोनों काव्य भाषाओं का कवि की इच्छा अनुसार सम्मिश्रण भी था, ठीक है। रीतिकाल में भाषा की गड़बड़ी का एक और बड़ा कारण था। एक कारण तो ये कि उसको सुव्यवस्थित नहीं किया गया, परिमार्जित नहीं किया गया, संस्कृत उसकी जो व्याकरण था उसको व्यवस्थित नहीं किया गया, अपने हिसाब से सारे कवियों ने उसको तोड़ मरोड़ के प्रयोग किया। दूसरी चीज, ब्रज और अवधि दोनों पे अधिकार रखते थे ज्यादातर कवि, और दोनों को मिला जुला के वो अपने प्रयोग में ले आते थे। यद्यपि एक साहित्यिक भाषा किसी भी प्रदेश विशेष के प्रयोगों तक परिमित नहीं रह सकती है, पर वह अपना ढांचा बराबर बनाए रहती है। काव्य की ब्रज भाषा के संबंध में अधिकतर यही बात रही। सूरदास जी की भाषा में यत्रा तत्रा पूर्वी, यत्र तत्र होगा, ये छपा गलत है। सूरदास की भाषा में यत्र तत्र पूर्वी प्रयोग जैसे मोर, हमार, कीन, जस, तस इत्यादि बराबर मिलते हैं। बिहारी की भाषा में कीन, दीन आदि से खाली नहीं है, है ना। रीति ग्रंथों का विकास अधिकतर अवध में हुआ, अतः इस काल में काव्य की भाषा ब्रज भाषा में अवधि का प्रयोग और अधिक मिलने लगा। इस बात को किसी क, किसी कवि ने लक्ष्य भी किया। दास जी ने अपने काव्य निर्णय में भा, काव्य भाषा पर, पर कुछ दृष्टिपात किया और मिश्रित भाषा का समर्थन किया। मिश्रित भाषा के समर्थन पर वो कहते हैं, कौन कहते हैं? दास जी यानी भिखारी दास जी। ये आपके लिए पंक्तियां महत्वपूर्ण हैं, ध्यान रखिएगा। ब्रज भाषा रुचिर कहे, सुमित कहे, सुमति कहे सब कोई, मिल संस, मिल संस्कृत पारस्यो पे अति प्रकट जुई होई। ब्रज मागधी मिले अमर नाग यवन भाखानी, सहज पारसी हूँ मिले सड विधि कहत बखानी। देखिए कितनी सारी भाषाओं को उन्होंने प्रयोग किया यहाँ पे। भिखारी दास जी की है ये पंक्तियां, ध्यान रखिएगा।
उक्त दोहों में मागधी शब्द पूर्वी भाषा का अभिप्राय है। अवधि अर्धमागधी से निकली मानी जाती है और पूर्वी हिंदी के अंतर्गत है। जबादानी के लिए ब्रज का निवास आवश्यक नहीं है। आप्त कवियों की भी वाणी प्रमाण है। इस बात को दास जी ने स्पष्ट कहा है। सूर केशव मंडन बिहारी कालीदास ब्रह्म चिंतामणि मतिराम भूषण सुजानिये लीलावर सेनापति निपट नेवाज निधि। नीलकंठ मिश्र सुखदेव देव मानिए आलम रहीम रस खान सुंदरादिक अनेकन सुमति भय कहाँ लो बखानिए ब्रज भाषा हेत ब्रजवास ही न अनुमानो। इस पंक्ति को जरा समझिए, ब्रज भाषा हेतु ब्रजवास ही न अनुमानो, ऐसे ऐसे कबिन की बानी हु सो जानिए, है ना। ब्रज भाषा के लिए ब्रज भाषा में ब्रज में ही निवास करना जरूरी है, ऐसा अनुमान नहीं लगाना चाहिए। मिली जुली भाषा का प्रमाण में दास जी कहते हैं कि तुलसी और गंग तक ने जो कवियों के शिरोमणि हुए हैं, ऐसी भाषा का व्यवहार किया है। ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है जो कुछ परीक्षाओं में आ चुकी हैं और कुछ आगे आने की बराबर संभावनाओं में हैं। तुलसी गंग दुबई भय सुकविन के सरदार, इनके काव्यन से में मिली भाषा विविध प्रकार। ठीक है, इस सीधे साधे दोहे का जो अर्थ लें कि तुलसी और गंग इसलिए कवियों के सरदार हुए कि उनके काव्यों में विविध प्रकार की भाषा मिली है, उनकी समझ को क्या कहा जाए। मतलब अगर कोई इस तरह का अनुमान लगाए तो राहु रामचंद्र शुक्ल जी कह रहे हैं उनके बारे में फिर मैं क्या कहूँ। रा, दास जी ने काव्य भाषा के स्वरूप का जो निर्णय किया है वे कोई सौ वर्षों की काव्य परंपरा के पर्यावलोचन के उपरांत, अतः उसका स्वरूप निरूपण तो बहुत कठिन है। उन्होंने काव्य भाषा ब्रजभाषा ही कही है जिसमें और भाषाओं के शब्द का भी मेल हो सकता है, पर भाषा संबंधी और अधिक मीमांसा ना होने के कारण कवियों ने अपने को अन्य बोलियों के शब्दों तक ही परिमित नहीं रखा। उसके कारण चिन्हों और क्रिया के रूपों का भी वे मनमाना व्यवहार बराबर करते रहे। मतलब उन्होंने सिर्फ दूसरी भाषा के शब्द ही नहीं लिए, जैसे मन में आया वैसे उन्होंने चिन्हों का और क्रियाओं के रूपों का भी प्रयोग किया। ऐसा वे केवल सौंदर्य की दृष्टि से करते थे। किस सिद्धांत के अनुसार नहीं। मतलब ये जो वो करते थे, क्रियाओं के रूप बदल देते थे, विभक्तियों को अपने हिसाब से ढाल लेते थे, ये सिर्फ वो किस लिए लिए करते थे? सुंदरता के लिए। कोई ऐस, इसका विशेष सिद्धांत नहीं था। करना के भूतकाल के लिए वे छंद की आवश्यकता के अनुसार कियो, कीनो, करियो, करियो, कीन, यहाँ तक कि किए तक रखने लगे। इसका ये परिणाम हुआ कि भाषा को वह स्थिरता न प्राप्त हो सकी जो किसी साहित्यिक भाषा के लिए आवश्यक है। अगर वहाँ पे इन्होंने व्यवस्थित कर दिया होता तो ब्रज भाषा मतलब बहुत आगे निकल गई होती। रूपों के स्थिर न होने के कारण यदि कोई विदेशी काव्य की ब्रज भाषा का अध्ययन करना चाहे तो उसे कितनी कठिनता होगी। उसको सही, भाई जो यहाँ रह रहा है वो समझ रहा है वो तो फिर भी समझ लेगा, लेकिन अगर कोई बाहर का व्यक्ति पढ़ना चाहेगा तो उसको बिल्कुल भी समझ नहीं आएगा। भक्ति काल के आरंभिक अवस्था में ही इस प्रकार मुसलमानों के संसर्ग से कुछ फारसी के शब्द और चलते भाव मिलने लगे थे, इसका उल्लेख हो चुका है। नामदेव और कबीर आदि की तो बात ही क्या, तुलसी ने भी गनी, गनीब, साहब, इतानी, उमर दराज आदि बहुत सारे शब्दों का प्रयोग किया है। सूर में ऐसे शब्द अवश्य कम मिलते हैं, फिर भी मुसलमानी राज्य की दृढ़ता के साथ साथ इस प्रकार के शब्दों का व्यवहार ज्यों-ज्यों बढ़ता गया त्यों-त्यों कवि लोग उन्हें अधिकाधिक स्थान देने लगे। भक्तिकाल के शुरुआत में ही मुसलमानों का काफ़ी वो, वो हो गया था भारत में, तो जो मुस्लिम यानी कि फारसी शब्द थे उनका भी धीरे-धीरे प्रयोग बढ़ने लगा। राजा महाराजाओं के दरबार में विदेशी शिष्टता और सभ्यता के व्यवहार का अनुकरण हुआ और फिर फारसी के लच्छेदार शब्द वहां चारों ओर सुनाई देने लगे। अतः भाट या कवि लोग आयुष्मान और जय जयकार तक ही अपने को कैसे रख सकते थे। वे भी दरबार में खड़े होकर उमर दराज महाराज तेरी चाहिए पुकारने लगे, है ना। उन्होंने भी अपनी भाषा को परिवर्तित कर लिया, फारसी शब्दों का प्रयोग किया जाने लगा। बख्त, बलिंद आदि शब्द उनकी जबान पर नाचने लगे। यह तो ही व्यवहारिक भाषा की बात। फारसी काव्य के शब्दों को थोड़ा बहुत कवियों ने अपनाना आरंभ किया। रीतिकाल में ऐसे शब्दों की संख्या कुछ और बढ़ी, पर यह देखकर हर्ष होता है कि अपनी भाषा की सरलता का ध्यान रखने वाले उत्कृष्ट कवियों ने ऐसे शब्दों को बहुत कम स्थान दिया है।
परंपरागत साहित्य का कम अभ्यास रखने वाले साधारण कवियों ने ही कहीं कहीं बड़े बेढंगे तौर पर ऐसे विदेशी शब्द रखे हैं। यहाँ कहीं कहीं खुशियो खुशबोयन आदि उनके विकृत शब्दों को देखकर शिक्षितों को एक प्रकार की विरक्ति सी होती है और उनकी कविता गंवारों की रचना सी लगती है। शब्दों के साथ साथ कुछ थोड़े से कवियों ने इश्क की शायरी पूरी अलंकार सामग्री तक उठा के रख ली है और भाव भी बांधा, उनके भाव भी बांधे गए। रस निधिकृत रतन हजारा में यह बात अरुचिकर मात्रा में पाई जाती है, है ना। बिहारी ऐसे परम उत्कृष्ट कवि भी यद्यपि फारसी भावों के प्रभाव से नहीं बचे हैं। बिहारी जी ने भी कहीं ना कहीं फारसी आ, मतलब फारसी के प्रभाव में वो भी आए हैं, पर उन्होंने अपने भावों को अपने देसी ढांचे में ढाल लिया है, जिससे वो खटकते क्या सहसा लक्ष्य भी नहीं होते हैं, मतलब एक बार की पता भी नहीं चलते हैं। उनकी विरह ताप की अत्युक्तियों में दूर की सूझ और नाजुक ख्याली बहुत कुछ फारसी की शैली की है, पर बिहारी रस भंग करने वाले विभत्स रूप कहीं नहीं लाए हैं। उन्होंने मतलब शैली जरूर थोड़ी सी अपना ली है, लेकिन विभत्स नहीं हुआ है उसका रूप। यहाँ पर यह उल्लेख कर देना भी आवश्यक जान पड़ता है कि रीतिकाल के कवियों के प्रिय छंद कवित्व और सवैये ही रहे। कवियों को तो श्रृंगार और वीर रस दोनों रसों के लिए समान रूप से उपयुक्त माना गया। वास्तव में पढ़ने के ढंग से थोड़ा विभेद कर देने पर उनमें दोनों के अनुकूल नाद सौंदर्य पाया जाता है। सवैया श्रृंगार और करुण इन दोनों कोमल रसों के लिए बिल्कुल उपयुक्त होता है। ये थोड़ा सा लाइन देख लीजिएगा, जो सवैया होता है वो श्रृंगार और करुण इन दोनों रसों के लिए बिल्कुल उपयुक्त होता है। यद्यपि वीर रस की कविता का भी इसमें व्यवहार कहीं कवियों ने जहां तहां किया है। वास्तव में श्रृंगार और वीर इन्हीं दोनों रसों की कविता इस काल में हुई। प्रधानता श्रृंगार की ही रही, सभी को पता है। इससे इस काल को रस के विचार से कोई श्रृंगार काल कहे तो कह सकता है। श्रृंगार के वर्णन को बहुतेरे कवियों ने अश्लीलता की सीमा तक पहुंचा दिया है। इस कारण जनता की रुचि थी उसके लिए कर्मण्यता और वीरता का जीवन जीवन बहुत कम ही रह गया था। इसका कारण यही था कि मतलब जनता की भी रुचि इसी में चली गई थी। भाई मुस्लिम शासन हो जाने से उनकी वीरता तो सारी दब गई थी, हीनता उनके अंदर आ गई थी, तो अब उनके भाव जिस तरफ बह रहे थे कवियों ने भी उधर और उनको प्रोत्साहित कर दिया।
अब इसके बाद शुरू होता है इसका प्रकरण दो। प्रकरण दो हम अगले, अपने अगले वीडियो में पढ़ेंगे, क्योंकि वीडियो 25 मिनट का लगभग हो गया है। पाँच मिनट में मैं क्या पढ़ा पाऊँगी, ठीक है। आपका साथ बनाए रखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।